तो आज की वीडियो में हम यह देखिए कि कैसे आप background blur कर सकते हैं Google Meet पर तो चलिए शूरू करते हैं सबसे पहले मैं आपको यह बता दू कि आपको Google Meet आप जो application है वो आपको browser में आपको open करना है आप लोग यहाँ पर से भी आप open कर सकते हो अगर आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर भी आपको option मिलेगा Google Meet का तो यहाँ पर मैंने already open कर दिया है तो क्या करना है आपको सबसे पहरा first step जो है start meeting पर आपको click करना है और उसकी बाद जो है यहाँ पर पेज यहाँ पर लोड हो रहा है और यहाँ पर आपको join now पर click करना है आप join now पर जब click करोगे तो आपको basically यहाँ पर आप देख सकते होगी यहाँ पर कोई option नहीं यह background blur करनेगा तो आप लोग क्या करना है कि यहाँ पर जो तीन.co option फोज़ियर करना है और यहाँ पर more tools पर आपको click करना है औन यहाँ पर click करने की बाद यहाँ पर एक option आएगा extensions बहाँ पर आपको click करना है extensions पर आने के बाद यहाँ पर आप search कर रहे है extensions पर open Chrome Web Store यहाँ पर आपको search करना है background blur और Google Meet तो आप लोग देख सिखते होगी यह जो फर्स्ट ऑप्शन है बाग्राउंड ब्लोर फर गूगल मीट यह यहाँ पर आपको आड़ टू क्रोम में आपको क्लिक करना है एन आड एक्स्टेंशन आपको कर देना है तो यह जो है यहाँ पर आपके गूगल क्रोम में यहाँपर व सब्सक्राऍशन ही आपके पर अगया है तो इसकी बाद आपको क्या करना है है यहाँपर इसे रिफ्रस्च करना है पेज को और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एक नया आइकोन यहाँ पर देख सकते हो यह वाला ब्लर ओफ तो इसे मैं हाँ पर इसे अन कर दोंगा और इसको मैं यहाँ पर थोड़ा तो 6 seconds के बाद यह ब्लर यहाँ पर आ गया है अभी फिलाल तो मैंने इसे बहुत मैक्सिमम पर रखा तो इसको मैं थोड़ा कम कर देता हूँ आप लोग आपका जो इसे आपको ब्लर आपको बैग्राउंड रखना हुआ आप लिमित में रख सकते हो अगर मैं एकदा मिनिम में ताकि आपको नोटिफिकेशन जाए जब भी हम नया वीडियो डालें थैंक यू